Hello friends, welcome back to my channel Ruchiajay Ki easy recipes. गर्मियों के मौसम में हम सबको अपने खाने के साथ चटनियाँ खाना बहुत पसंद है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ स्ट्रॉबेरी की चटनी, वो भी दो तरीके से। आप देख सकते हैं, एक ग्रीन कलर की चटनी है और एक स्ट्रॉबेरी के ही रंग की रेड कलर की चटनी है। तो चलिए जानते हैं इन चटनियों को कैसे बनाया जाए। सबसे पहले हम ये रेड वाली चटनी बनाएँगे। इसे बनाने के लिए हम 15 से 20 स्ट्रॉबेरीज़ लेंगे। देखिए इस तरह से इसे हम छोटे पीसेस में काट लेंगे। इस तरह से काटने के बाद हम एक पैन में टू टीस्पून ऑयल लेंगे और तेल जैसे ही गर्म हो जाए हल्का, हम उसके अंदर एक छोटा चम्मच सौंफ डाल देंगे। साथ ही हम आधा छोटा चम्मच ज़ीरा यानी कि क्यूमन सीड्स डाल देंगे। अगर आपके पास कलौंजी है तो आप कलौंजी भी डाल सकते हैं, एक छोटा चम्मच। और यहाँ पे मैंने रेड चिली फ्लेक्स और धनिया पाउडर भी डाल दिया है। अब हम इसे थोड़ा सा भुनेंगे और फिर इसके अंदर अपने काटी हुई स्ट्रॉबेरीज डालेंगे इस तरह से और इसको अच्छे से हम चलाएँगे। मेरी गैस की फ्लेम इस समय मीडियम हाई के बीच पे है। तो इस तरह से हम इसे मिक्स करेंगे। अगर आपके पास सौंठ पाउडर है तो आप चुटकी पर सौंठ पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसके अंदर मैं चार चम्मच चीनी डालूँगी। आप डिपेंडिंग अपॉन आपकी स्ट्रॉबेरीज़ कितनी स्वीट है या कितनी कम स्वीट है, आप उस हिसाब से चीनी डालिए। पर मेरी स्ट्रॉबेरीज़ के लिए मैंने यहाँ चार बड़े चम्मच चीनी के लिए हैं। देखिए अच्छे से इसे मिक्स कर दूँगी और अब इसके अंदर मैं डालूँगी एक चौथाई चम्मच काली मिर्च। अब हम इसे ढक के धीमी आंच पे दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। देखिए दो से तीन मिनट के बाद स्ट्रॉबेरीज़ ने अपने जो पानी है वो छोड़ दिया है और साथ ही चीनी इसमें डली थी तो दोनों का ये एक सिरप सा इसके अंदर आ गया है। अब इसको हल्का हल्का मैश करेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे। मैंने यहाँ आधा छोटा चम्मच लिया है। नमक डाल के इसे कुछ देर पकाएँगे, हार्डली फॉर फोर्टी सेकेंड्स, और ये रेडी है हमारी सर्व करने के लिए। देखिए आप मसाले अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपकी स्ट्रॉबेरी खट्टी है कि मीठी है। तो देखिए हमारी रेड चटनी झटपट तैयार हो गई है। अब ये हमारी नेक्स्ट चटनी है ग्रीन कलर की चटनी। तो इसे बनाने के लिए हमने 15 से 20 स्ट्रॉबेरीज़ ली हैं, दो मीडियम साइज़ के अनियन लिए हैं और यहाँ पे मैंने बराबर मात्रा में धनिया और पुदीना लिया है, हाफ हाफ कप ईच। तो इन्हें मैं इस तरह से बारीक काट लूँगी, प्याज को भी और पुदीने और धनिया को भी। और देखिए एक जार में हम पुदीना और धनिया डाल देंगे, साथ ही हम प्याज को डाल देंगे और अपनी स्ट्रॉबेरीज़ को कट करके इसमें डाल देंगे। तो अब हम इसके अंदर डालेंगे कुछ मसाले। पहले छोटा चम्मच गरम मसाला, नमक एक छोटा चम्मच या स्वाद के अनुसार, फिर हम डालेंगे रेड चिली फ्लेक्स आधा छोटा चम्मच। आप यहाँ हरी मिर्ची भी ले सकते हैं अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं। और कोरिएंडर पाउडर और ज़ीरा आधा चम्मच ईच। और यहाँ पे मैंने लिया है आधा छोटा चम्मच चीनी का। अब बिना पानी डाले हम इसको ग्राइंड करेंगे, इसका एक स्मूथ पेस्ट बनाएँगे। तो देखिए हमारा ये पेस्ट तैयार है। मैं इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेती हूँ। आप यहाँ पे डाले हुए मसाले अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकती हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपकी स्ट्रॉबेरी कितनी खट्टी कितनी मीठी है। तो देखिए हमारी ये strawberry chutney तैयार है। तो इस तरह से आप दो तरह की स्ट्रॉबेरी चटनियाँ बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। सिर्फ 10 मिनट में ये दो स्ट्रॉबेरी चटनियाँ तैयार हो जाती हैं। एंड ट्रस्ट मी, ये दोनों ही खाने में बहुत टेस्टी है। आप इसे roti, parantha, dal चावल किसी भी चीज़ के साथ एंजॉय कर सकते हैं। I hope आपको मेरी ये दोनों रेसिपीज़ पसंद आए। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो please do like, share and subscribe my channel. Thank you.